भारत नाम के इस शख्स को राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार योजना के बारे में तो नहीं मालूम, लेकिन काम मिलने की खुशी भारत जैसे कई दूसरे लोगों के चेहरे पर आसानी से देखी जा सकती है।
ये तो हमें नहीं मालूम है कि हम काम करते हैं हरदम सड़क पर।
अच्छा, पैसा कितना देता है लोग?
अट्ठावन रुपये।
खुश हैं आप काम से?
हाँ, काम से खुश हैं।
पहले क्या करते थे आप?
पहले हम बेलदारी करते थे। बेलदारी से इसमें काम लगा तो हम रोज़गार योजना में काम कर रहे हैं।
तो ई दाना हम भूंजे के हमके नहीं फ़ायदा बाटे ई काम हमके फ़ायदा बाटे।
तो काम से खुश हैं?
हाँ हम काम ही कर नहीं।
कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है?
उत्तर प्रदेश के Mirzapur की गिनती देश के पिछड़े जिलों में होती है। लगभग डेढ़ लाख की आबादी वाले इस ज़िले की 80 फ़ीसदी जनसंख्या गाँवों में रहती है। रोज़गार की तलाश में ग्रामीण अभी तक दूसरे शहरों का रुख करने पर मजबूर थे।
ये रोजगार गारंटी स्कीम आने के पूर्व तो ये स्थिति थी कि लेबर्स बाहर जाते थे काम करने के लिए और यहाँ से बाहर जा रहे थे, लेकिन अभी जब ये रोजगार गारंटी स्कीम लागू हुई है और उनको अपने ग्राम पंचायत में आसपास काम मिलने लगा है तो ये रुका है और काफ़ी हद तक अब ये समस्या हल होती हुई दिखाई दे रही है और अब लोग यहीं पर काम करते हैं, यहीं काम करना चाहते हैं।
विंध्य पहाड़ियों में बसे Mirzapur के लोगों का गुजारा खेती, पशुपालन और कालीन व्यवसाय पर टिका है, लेकिन ये सभी कुछ दिनों का ही रोज़गार मुहैया कराते थे। लेकिन अब साल में सौ दिनों का निश्चित रोज़गार मिलने से सारे ग्रामीण खुश हैं।
पहले अपन ऐसे घरे काम रहे गोरू बछरू के काम पाई जाई कटाई बिनिया कर रहे। और अब जब से अब प्रधानी के बात अपने में करीत है।
फायदा है इसमें?
फ़ायदा है ये तभी करीत है ना कैसे पेट पर्दा चले।
नई योजना के प्रति काफ़ी लोगों के अंदर खुशी है, क्योंकि गाँव में ही उनको रोज़गार मिल जा रहा है और बाहर जाने की जो उनकी प्रवृत्ति थी वो कम हुई है।
ज़िले की कुल चार तहसीलों में योजना को सुचारू रूप से चलाने के लिए अधिकारी सभी समस्याओं से निपटने को तैयार हैं।
हम लोगों ने अपने कर्मचारियों को इंस्ट्रक्ट किया है कि यदि कोई लेबर काम माँगता है और लिख नहीं पाता है तो आप लोग उनको जो है फॉर्मेट प्रोवाइड करके उनसे काम आप की डिमांड ले लीजिए और उसी आधार पे आप काम उनको दे दीजिए।
एक ओर जहाँ जिला प्रशासन चुस्त है, वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश सरकार के सुस्त रवैये के चलते योजना लागू होने के छह महीने बाद भी समस्याएँ बरकरार हैं।
सबसे बड़ी समस्या हम लोगों के सामने जो आ रही है इस स्कीम को संचालित करने में, वो स्टाफ की कमी है। एक तो है कि जो एक्ट है या गाइडलाइन है उसमें ही ये प्राविधान है कि प्रत्येक ग्राम पंचायत के लिए एक पूर्णकालिक कर्मचारी की व्यवस्था होनी चाहिए, वो अभी हो नहीं पाई है। लेकिन हमारी प्रदेश सरकार ने अब यह निर्णय लिया है कि प्रत्येक ग्राम पंचायत के लिए एक ग्राम पंचायत मित्र की नियुक्ति की जाएगी, तो अब काफ़ी हद तक ये समस्या हल हो जाएगी। दूसरी, तकनीकी अधिकारी के रूप में भी अभी हमारे पास जेई उतने उपलब्ध नहीं हैं।
शुरुआती दौर में राष्ट्रीय ग्रामीण रोज़गार योजना देश के 200 जिलों में लागू की गई है।
और इनमें से कई जिलों में जाकर हमारी टीम ने देखा कि गाँव में रोज़गार मिलने से सभी ग्रामीणों की मुश्किलें आसान हो रही हैं। UPA सरकार की मंशा है कि यदि इन जिलों में यह योजना कारगर साबित हुई तो देश के बाकी हिस्सों में भी इस योजना को लागू किया जाएगा।